हेलो एवरीबड़ी वेलकम बैक तु मैं चैनल कैसे आप सब आप सब आप सब अच्छे होंगे गाईज अगर कोई मुझसे पूछे ना कि एक वेट लॉस के लिए सबसे जाला जलूरी चीज क्या है तो मैं यही कहूंगे कि डाइट है यूगि आप जो खाते हैं पीते हैं वह जो ही आप दिखते हो वही आपका बॉड़ी का स्ट्रेक्शल होता है शेफ होता है वेठ होता है एक्सरसाइज भी एक रोल प्ले करती है लेकिन सेवंटी टू एल्टीपर संट आप क्या खारे हो किया पीरे हो यह चीज श्न साइड करती है कि आपका वेट लॉस होगा या नहीं और कितना होगा तो आज की वीडियो भी कुछ इसी से रिलेटेड है आज की वीडियो में मैं आप से शेयर करूंगे एक ऐसा डाइट प्लैन जिसको फॉलो करके आप एक महिने में 10 kg वेट लॉस करेंगे जी हाँ आप यह क कि यह डाइट प्लैन की कुछ अच्छी अच्छी बाते मैं आपको बता रहती हूं यह डाइट प्लैन इंडियन है सिंपल है जो आज तक आप खाते आ रहे हो वही चीज़े है डाइट मींस आपको आपको अपना रोटी चावल दाल सबजी यह सब नहीं छोड़ना है पनीर इजी वेइट लॉस करेंगे तो आजाओ मेरे साथ उससे पहले अगर आप मेरे चैनल पे नहीं हो मुझे पहली बार देख रहे हो तो मेरे चैनल को कर लो सब्सक्राइब क्योंकि फ्यूचर में भी मैं ऐसी बेनिफिशल वीडियो आप लोगों के लिए लाती रहूंगी और अगर वीडियो थोड़ी सी भी पसंद आती है तो आप इसको लाइक करो और अपने फ्रेंड्स फैमिली रिलेक्टिव्स के साथ शेयर करो इतना ही चाहिए मुझे आपसे आपका फूब सारा प्यार खूब सारा सपूर ठीक है तो लेक्स बिगें ता वीडियो नाव करेंगे आप साथ से आठ बजे के बीच में इससे दारा लेट नहीं होना चाहिए आपको टाइम से सोना है टाइम से उठना है तभी यह डाइट प्लान अपना वर्क करेगा क्योंकि स्लीप और वेट लॉस में भी कनेक्शन होता है इसके बारे में किसी और वीडियो में बा करेंगे साथ से आठ बजे के बीच में उसके बाद आप फ्रेशन अप होंगे आफ्टर आप एक ग्लास गुन गुना पानी पीएंगे जी हां नो कॉफी नो टी नो रोटी नो पराथा कोई भी आप सॉलिड नहीं खाएंगे आपको अपने दिन के शिरुवात पानी से करनी पानी से इसलिए करनी है क्योंकि राद भर आपकी बॉड़ी वो पानी नहीं मिला होता वो डिहाइड्रेटेटिट हो जाती है इसलिए उसको पानी देना बहुत ज़लए है सुबह के टाइम पे इसके अलावा आपकी बॉड़ी में पूरी राट तॉक्सिंस जमा हो जाते है जिनको रिमूफ करना बहुत ज़ारा ज़रूरी है टॉक्सिंस रिमूफ कैसे होते हैं फ्लश आउट होते हैं वह यूरिन के थू यूरिन कब आएगा जब आप पानी पीएंगे ठीक है अब इसके बाद आदे घंटे बाद अपना ब्रेकफास्ट लेंगे ब्रेकफास्ट में मैं आपको काफी सारे ओप्शन्स तोंगी आप हर दिन बदल बदल के चीज़े खा सकते हैं जो पहला ब्रेकफास्ट ऑप्शन है वह है ओट मील ओट मील को बनाना बहुत इजी होता है इस के लए आपको ओट्स चाहिए और मिल्क चाहिए और सवीटनेस के लिए आप अपनी अट कर सकते हैं rebuild अधि कर सकते हैं को मेंनों मैं से कुछ भी ऐगिक्शती कर सकते हैं और वौर वैट शुगर आपको नहीं डालनी है और कोपने बदलनाओ से जाधा नहीं डालनी टू एक्स वेजिटेबल ओमलेट इसको बनाना वहनत एजी है इसकी recipe मेरे चैनल पे है इस वीडियो के description box में मैं आपको उसका link दे दूंगी आप उस link को click करके उस video पे जा सकते हैं और पूरी recipe देख सकते हैं उसको बनाना भी बहुत एजी है और vegetables में fragile होता है जो हमें काफी energy कोशिश आप यही करिए कि आप घर बनाईए क्योंकि भार का कुछ भरोसा नहीं होता कि वह क्या डालते हैं क्या नहीं अगर आपको कोई बंदा ऐसा है जो आपको बता है है कि अच्छे से बनाथा है फाहिजिनिक तरीके से बनाता है और तो आप उसका यू लेके आ सकते हैं मिल जाए और कई सारी रैसेपी आपको यूट्यूब शैनल पर रिल जाएगी तो यह आपका 3ड ब्रेकफास्ट उप्षन जो चौथा ब्रेकफास्ट ऑप्षन है वो है स् स्मूधी होती है आप यूट्यूब शैनल किसी भी यूट्यूब शैनल पर जाके देख सकते हैं हाव तु मेक डिफरेंट टाइपस ऑफ स्मूधी लेकिन एक स्मूधी है पर मैं मैं इंशन कर देती हूं आपल स्मूधी जो की बहुत इजी है बनाना उसके लिए आपको तू मीडियम साइज आपल्स चाहिए साथ में आपको मिल्क चाहिए लो फैट मिल्क आधा ग्लास और उसमें उसको डाल दो उसके अंदर शुगर के लिए आप तीन ओप्शन्स ले सकते हैं और उन लोगों के लिए जो बहुत जाला बिजी है जिनके पास यह सारी चीजे बनाने का पार्च मेरत का भी टाइम नहीं है आप पॉन्फ्लेक्स ला सकते हैं म्यूस्ली ला सकते हैं दोनों ऐसे कुछ भी उसके अतर लो फैट मिल्क डालो हनी डालो या फिर कोकोनेट शुगर डालो या फिस्टिविया शुगर फ्री डालो और एंजॉय करो अपना ब्रेक फास्ट तो यह पाच ऑप्शन्स मैं आप आपको ब्रेक फास्ट में दे दिया बदल बदल के चीजे खा सकते हो एक और यहां पर मैं दे देती हूं आपको एक और ऑप्शन है जो की है बेसल का चीला जो की अमेजिंग होता है मेरा परस्नली फेवरिट है आप उसके अंदर बहुत सारी वेजिटेबल स्टाल के उसको बना सकते हैं और होमेड चटनी के साथ खा सकते हैं कोई कैच अप यहां पर यूज नहीं करेंगे तो आप एक चीला बड़ा चीला है तो एक चीला अगर छोटे-छोटे चीले है तो आप दो चीले एंजॉय कर सकते हैं बेसल में काफी साला प्रोटीन होता है जो हमारी आप दिशी देता है सो इसलिए आप बेसल कचीला भी अपने वरेक फास्ट में एंजॉय कर सकते हैं अब हमने बात कर ली ब्रेक फास्ट अब हम बात करेंगे मिड़् मॉनिंग स्नैक की यानि कि ब्रेक फास्ट से दो घंटे बाद और लंच दो घंटे पहले आपको जैसा कि इस पूरी डाइट प्लैन में हर दो घंटे बाद कुछ खाना है अपने metabolism को boost करने के लिए speed-up करने के लिए तो इसलिए आपको breakfast के दो घंटे बाद कुछ खाना है आप इसमें क्या क्या खा सकते हैं मैं आपको दो options यहां पर देती हूं, आप dry fruits खा सकते हैं, sorry, तीन options देती हूं, आप dry fruits खा सकते हैं, fruits खा सकते हैं, जो भी season में fruits हैं, या फिर आप two maria biscuits, या digestive biscuits, green tea के साथ ले सकते हैं, आप normal tea नहीं लेंगे, ठीक है, और अगर लेनी है, if you want to have normal tea, then don't add any kind of sugar in it, okay, so ये हो गया हमारा mid morning snacks, अब बात करते हैं, lunch की, lunch में आपको basic घर का खाना खाना है, जैसे कि अगर आपके घर में रोटी बनिया, तो आप रोटी खाएंगे, जो भी सबजी उसके साथ बनिया, वो खाएंगे, रोटी आप एक खाएंगे, एक से जादा नहीं, हाँ, बहुत छोटी छोट आप रोटी बनिया, तो आप दो भी खा सकते हैं, लेकिन एक medium-size रोटी आप खाएंगे, वीट रोटी और उसके साथ जो भी सबजी दाल जो भी बनाएंगे गर दो सबजी बनिया तो दो सब्सक्री खालो, एक सब्सक्री बनिया तो वो खालो, इसके साथ आप लेंगे और सबजी खाएंगे, इनकेस अगर आपके खाल में रोटी नहीं बनिया या आपका मन नहीं है रोटी खाने का तो आप ब्राउन राइस ले सकते हैं, ब्राउन राइस आप एक कर्टोरी लेंगे उसके साथ अगें एक कर्टोरी दाल और सूखी सबजी, सो आप सबजी सारी आप अपनी रोटी और चावल की क्वांटिटी को नहीं बढ़ाएंगे जितनी मैंने बताया है उतनी ही रखेंगे वन कर्टोरी ब्राउन राइस और रोटी में एक मीडियम साइज रोटी खीक है यह आपकर लंच हो गया पहला अप्शन लंच दो अप्शन हो गए लंच के ज अप्शन हो गया ब्रॉक्ली हो गई कैरेट हो गई बीन सोगे कितनी सारी कॉली फ्लाइब हो गया इसकी रैसेपी भी आपको कई फूद चैनल पे मिल जाएगी उसके साथ आप लेंगे तू स्लाइसेज ऑ राउंड ब्रेड वाइड ब्रेड आपको बिलकुल लेनी नहीं है तू स्लाइसेज ऑफ प्राउंड ब्रेड लेंगे और यह हो गया आपका तीसरा लंच अब बात आती है इवनिंग स्नैक की वो टाइम जहां पर हमें सबसे जादा ख्रेविंग होती है गलत सलत खाने की लेकिन उस ट्रैम पर हम अपने पेर्ट को कुछ हल्दी चीज देंग लेकिन दो उबले हुए अंडे आप खाएंगे उसका येलो पार्ट नहीं निखा लेंगे क्योंकि उसमें कुछ हल्दी फैट्स होते है येलो पार्ट में जो की हमारी बॉडी में जो बैड फैट होता है उसको काटता है उसको रिप्लेस करता है तो आप येलो पार्ट भी थिंदब मेन कीकृट ह suspect कि मिच Turkish का सकते हैं जो वी स्क्राइब का सकते हैं को फोड़ी थोड़ी कॉइन्टी में ले सकते हैं इसके आफ़ा जो टीसे ऑप्षन है वह है ऑं इंजूस एक glass orange juice, आप या तो हलपे बनाईए, या फिर वो जो अंकल होते हैं, जो आप फ्रेश ली, fresh orange juice देते हैं, आप वो भी पी सकते हैं, एक glass, जो चौथा option है, evening snack का वो है, ग्रीन टी के साथ, आप टू रस ले सकते हैं, जो दस हम नौर्मली चाहे के साथ लेते हैं, आप ग्रीन के साथ लेंगे, या फिर अगर आपको घ्रीन टी पीने का मन नहीं है, तो आप लैमन टी भी ले सकते हैं, अब बात आती है, डिनर की, डिनर में आपको अगेन आप रोटी खाना चाहते हैं, रोटी खाये, चावल खाये, चावल खाये, लेकिन quantity वही रखेंगे, जो मैंने आपको बताई थी लंच में, यानि की एक रोटी लेंगे, आप मीडियम साइज और उसके साथ जो भी सबजी बनी है, जो बना हुआ है, ज़र ज़रूर लेना है, तो यह हो गया आपका डिनर, तो एक शीज इस पूर डाइट प्लैन में जो इंपॉर्टेंट है, आपको हर एक दो हंटे बाद खाना है, और इसके साथ आपको 9-10 गलास पानी पीना है, बहुत ज़रूरी है कि आप अपनी बॉर्डी को हाइड्रेटेट रखे, यूंकि बीच बीच में हमें लगता है कि हमें भूख लग दिये कुछ है हमारी बॉर्डी को अच्छली क्या होता है कि बास होती है, हमें लगता है कि वह भूख है, और उस ट्रैम पर आप पानी पीलेंगे तो आपकी जो हंगर है वह सप्रेस हो जाएगी और आप कुछ गलत शलत खाने से बचेंगे, तो यह है डाइट प्लैन जबने आपको बताया है, आप एक महीना इसको फॉलो करो चीटिंग और मुझे वदाओ कॉमेंट सेक्शन में, ठीक है?